गुड मॉर्निंग एब्रिवन चलो आज हम लेके चलते हैं आपको खेतों में देखते हैं मुम्मी क्या कर रहे हैं मुम्मी लगे हुआ कुछ तो करने के लिए यह हम चलते हैं उससे पहले यह देखो यह हैं सोया भी इनके बूटे लगाए थे हमने सब के सब खरगोश खा गए हैं कितने छोटे चोटे बच गए हैं यह यहां भी लगाए थे पूरे यहां भी लगाए थे खेतों में कुछ नहीं बचा हूँ सब सब खाले खरगोश होने ना यह एक छोटी सी कद्दू की नबेल लगी है देखते हैं कितनी बढ़ती है कब तक चलती है यह देखो यह मम्मी लगे हूँ है घास काटने खेतों के सफाई करने अब इसको बांदने लग रहे हैं यह खेत खाली करके फिर याम लगाएंगे कुछ और बुट्टे है यह देखो कितना घास हो जाता है ना यह बारिशों के लिए टाइम पर यह अब चली है इन सफाई खेतों की यह बांदिये घास यह चले मम्मी यह देखो यह हमने मच्छरों के लिए यह सिंजुगार क्या हो है ऐसे दूआ डालते हैं इससे मच्छर नहीं आते हैं तीन कुल्य काट दिये हैं अब एक और काटना है मम्मी लगे हो उस पर तब तक आगे दिखाते हैं यह देखो यह लगे मम्मी घास काटने सफाई करने के तूगी है अब यहां देखते हैं क्या लगाएंगे मम्मी आजकल मच्छर भी बहुत होते हैं इस मौसम में यह कद्दू की बेल बचाते हुए आस तो इतने बंदर आया हुए थे अभी अभी सब बंदरों को भगाया है सुबह सुबही बंदर आ गए थे यह देखो यह वह खेट जो लगाए था थोड़ी दिन पहले यह मूली का खेट लगाए था यह मूलियों के नपोदे लग रहे हैं छोटे-छोटे बाकी हम दिखाएंगे आपको यह देखो छोटे-छोटे लगनी स्टार्ट होगी है मूलिया यह मिर्ची लगी है इस खेट में भी लगाए है यह सब मिर्चिया लगी है हरी मिर्ची यह देखो यह बैंगन के बूटे लगे हुआ है देखो यह एक और खेट रडी कर दिया ममी ने वह आगे आपको बेल ले दिखाते हम और यह एक और खेट रडी हो गया है यह लगी है पहले अभी कुछ लगानी है लेकिन थोड़ दिन में कुछ लग जाएगा यह देखो अभी बहुत सारे बंदर आया होते हैं यह लगी हुई है जिंजर अद्रक अब हम चलते हैं धूप बड़ी तेज है ममी को करने देते हैं उनका काम हम चलते हैं घर को वापस ऐखो यह देखों यह हमें बंदरों के लिये पटा के जलाएखो कि जवर को